हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में पिछले बार जो jet का एग्जाम हुआ था उसके पेपर सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि आपकी एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे अपना फर्स्ट क्वेश्चन है कि चावल के खेरा रोग की खोज किसने की थी। यहाँ पे आपसे क्वेश्चन घुमा दिया गया है, ध्यान रखिएगा। हर बार एग्जामिनर क्वेश्चन ये पूछते थे कि जो खेरा रोग है वो कौन से तत्व की कमी से होता है, तो सब बच्चों ने इसका आंसर रट लिया था कि जो खेरा रोग है वो जिंक की कमी से होता है। तो इस क्वेश्चन को घुमा दिया गया है। एग्जामिनर को क्वेश्चन भी यही पूछना था और इजी क्वेश्चन भी नहीं पूछना था, क्योंकि वर्तमान में कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, इसलिए आपको क्वेश्चन थोड़ा टफ बना दिया गया है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि चावल के जो खेरा रोग है, खेरा डिजीज है, इसकी खोज किसने की थी। यहाँ पे अपन ऑप्शन के बारे में बात करें, फर्स्ट ऑप्शन है E F Smith, second option है E J Butler, third option है एंटोन डी वेरी और फोर्थ ऑप्शन है वाई एल नेने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर होगा। वाई एल नेने ने खेरा डिजीज की खोज की थी। नेक्स्ट टाइम आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो खेरा डिजीज है इसके कंट्रोल के लिए किसका यूज किया जाता है, तो खेरा डिजीज के कंट्रोल के लिए पाँच किलोग्राम प्रति हेक्टेयर जिंक सल्फेट का यूज किया जाता है। ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गेहूं में एफ आई आर बी विधि में बीज दर क्या होगी। इंग्लिश में बात करें तो seed rate in F I R B method of wheat, मतलब इसमें कितने बीज की आवश्यकता होती है एफ आई आर बी मेथड में। तो यहाँ पे ऑप्शन है 125 केजी प्रति हेक्टेयर, पिचहत्तर के जी प्रति हेक्टेयर, 60 के जी प्रति हेक्टेयर व 100 के जी प्रति हेक्टेयर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो सेकंड ऑप्शन राइट आंसर होगा, पिचहत्तर के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से एफ आई आर बी विधि में यूज लेते हैं। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेस्ट वेट ऑफ बाजरा, हिंदी में बात करें तो बाजरा का परीक्षण वजन क्या होगा। ऑप्शन यहाँ पे है दो ग्राम, आठ ग्राम, पाँच ग्राम व तीन पॉइंट पाँच ग्राम। तो जो टेस्ट वेट ऑफ बाजरे के टेस्ट वेट के बारे में बात करें तो इसके मतलब रेंज होता है जैसे कि पाँच से आठ ग्राम, ये इसके रेंज में होता है। तो इसके अकॉर्डिंग आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देखिएगा। तो यहाँ पे पाँच ग्राम ऑप्शन है, ये राइट आंसर माना जाएगा, थर्ड ऑप्शन। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अरहर की कम अवधि की किस्म कौन सी है। इंग्लिश में बारे में बात करें तो which variety is short duration of arhar, मतलब जो पीजन पी की वेराइटी है, शॉर्ट ड्यूरेशन का मतलब होता है कम अवधि में पकने वाली अरहर की वेराइटी आपको यहाँ पे बतानी है। तो यहाँ पे ऑप्शन है प्रभात, आई सी पी एल एक सौ इक्यावन व यू पी ए एस एक सौ बीस व ओल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, जो ये सभी वेराइटी दे रखी है ये शॉर्ट ड्यूरेशन वेराइटी है, मतलब कम अवधि में ये वेराइटी पककर तैयार हो जाती है। तो राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि समान वर्षा को मिलाने वाली रेखाओं को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आइसोबार, सेकंड ऑप्शन है आइसो हाइट, थर्ड ऑप्शन है आइसो हेल्स, फोर्थ ऑप्शन है आइसोटेक। जो समान वर्षा को मतलब समान वर्षा की रेखाओं को मिलाने को कहते हैं आइसो हाइट। तो सेकंड ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखो आप नोटबुक लेके बैठिएगा, जो क्वेश्चन आपको नहीं आते हैं उस आप क्वेश्चन को आप नोटबुक में नोट कर लीजिएगा, ताकि मतलब आपको वो क्वेश्चन अच्छे से याद हो जाएगा। जो क्वेश्चन आपको आते हैं वो आपको रिवीजन हो रहा है, जो क्वेश्चन नहीं आते हैं उसको नोटबुक में नोट कर लीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो मैक्सिकन वीट की कोलेप्टाइल लंबाई क्या है? इंग्लिश में इस क्वेश्चन को पढ़े तो यहाँ पे है कि कोलेप्टाइल लेंथ सेंटीमीटर में आपको बतानी है मैक्सिकन वीट के बारे में। तो जो मैक्सिकन वीट है इसकी लेंथ कितनी होती है ये सेंटीमीटर में आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन है पाँच, आठ सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर व दस सेंटीमीटर। जो मैक्सिकन वीट है इसकी लेंथ के बारे में बात करें तो पाँच सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि जो इक्रीसेट है ये क्या है? देखो ये इक्रीसेट आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इक्रीसेट की कभी फुल फॉर्म पूछ लेते हैं, कभी ये पूछ लेते हैं कि ये कहाँ पे स्थापित हुआ है, कभी पूछ लेते हैं कि ये क्या है। तो आपसे इस बार पूछा गया है कि जो इक्रीसेट है मतलब ये क्या है। ऑप्शन यहाँ पे है international organisation, state organisation, international organisation व नॉन, मतलब कोई नहीं। तो जो इक्रीसेट है वो है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। क्या है? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। इक्रीसेट की बात करें तो ये इक्रीसेट की स्थापना हुई थी हैदराबाद में हुई थी उन्नीस सौ पिचासी में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सबसे अधिक मोठ का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? देखो न्यू डाटा में से एग्जाम में हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे जेट का एग्जाम हो, चाहे एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का एग्जाम हो, चाहे फूड सेफ्टी ऑफिसर का एग्जाम हो, कोई भी एग्रीकल्चर का एग्जाम हो, न्यू डाटा में से क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। तो इसलिए आप एग्जाम से पहले न्यू डाटा को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि एक से दो क्वेश्चन न्यू डाटा में से बन जाते हैं। तो यहाँ पे आपको मोठ का उत्पादन पूछा गया है कि ये कौन से राज्य में होता है। ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान व अरुणाचल प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा राजस्थान।
यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक जैविक खेती मतलब जैविक कृषि है उसके जनक क्या है। इंग्लिश में बात करें तो father of modern organic agriculture, modern agriculture के फादर के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन है F H King, second option है रुडोल्फ स्टेनर, थर्ड ऑप्शन है अल्बर्ट हावर्ड और फोर्थ ऑप्शन है रेचल लोइस। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो अल्बर्ट हावर्ड, मतलब थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, जो आधुनिक जैविक कृषि के पिता कहलाते हैं। सेकंड क्वेश्चन के बारे में बात करें, मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है जो ये I F O A M है, इसकी स्थापना कब हुई थी, ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन से दो क्वेश्चन बन रहे हैं, कभी आपको इसकी फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं, इसलिए आप इसकी फुल फॉर्म भी याद कर लीजिएगा और इसकी स्थापना भी याद कर लीजिएगा कि इसकी स्थापना कब हुई थी, मतलब ये इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था। तो ये I F O A M है, इसकी फुल फॉर्म के बारे में बात करें तो organic federation of organic agriculture movements इसकी ये फुल फॉर्म होती है। स्थापना के बारे में बात करें तो 1972 में इसकी स्थापना हुई थी। फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय जैविक खेती है, इसका केंद्र कहाँ पे स्थित है। इंग्लिश में बात करें तो national centre of organic farming, जो ऑर्गेनिक फार्मिंग का नेशनल सेंटर कहाँ पे है, ऑप्शन यहाँ पे हैं गाजियाबाद, हैदराबाद, जयपुर व भरतपुर। जो राष्ट्रीय जैविक खेती का केंद्र है वो है गाजियाबाद, मतलब national centre of organic farming है गाजियाबाद में। ठीक है, इसका नेशनल सेंटर कहाँ पे है, गाजियाबाद में। फर्स्ट ऑप्शन राइट होगा। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी फसल पौधों की तीनों प्रकार की सुषुप्ता अवस्था पाई जाती है। मतलब यहाँ पे इंग्लिश में बात करें which crops plant show all three types of dormancy, मतलब तीनों टाइप की डोरमेंसी कौन सी क्रॉप्स में पाई जाती है, तो वाइल्ड ओइट्स में पाई जाती है, मतलब जंगली जई में तीनों प्रकार की सुषुप्ता अवस्था पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवांछनीय परेशानी व मुश्किल से नियंत्रण किए जाने वाले खरपतवार को क्या कहते हैं। ऑप्शन है सापेक्ष खरपतवार, पूर्ण खरपतवार, विषैला खरपतवार व कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा विषैला खरपतवार, थर्ड ऑप्शन राइट होगा। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान समय में आइसोप्रोटोरोन की जगह कौन सी खरपतवार नाशी का प्रयोग करते हैं। आपसे एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो आइसोप्रोटोरोन है इस पर प्रतिबंध कब लगाया गया है, मतलब इसको कब बैन लगाया गया है इस पे, तो 2013 में आइसोप्रोटेरोन पे बैन लगा दिया गया है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। अब इसके राइट आंसर के बारे में बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन है एट्राजिन, मेटसल्फरिन, सीमाजिन व टू फोर डी। जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार नियंत्रण है वो है एट्राजिन, सेमाजिन व टू फोर डी है। ये चौड़ी खरपतवार है, मतलब हाथ के जैसे आकार की पत्तियां होती है, मतलब चौड़ी पत्तियां होती है, उसके कंट्रोल के लिए टू फोर डी, एट्राजिन व सीमाजिन का प्रयोग किया जाता है। सकड़ी पत्तियों वाले खरपतवार के नियंत्रण के लिए मेट, मेट सल्फर उनका यूज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सजावटी साइट्रस प्रजाति कौन सी है, तो ये हजारा है, ये सजावटी साइट्रस प्रजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो मैंडेरिन का वानस्पतिक नाम क्या होगा, मतलब बॉटनिकल नेम ऑफ मैंडेरिन। तो इसके राइट आंसर की बात करें तो साइट्रस रेटिकुलाटा, मतलब सेकंड ऑप्शन है, इसका राइट आंसर होगा साइट्रस रेटिकुलाटा।